नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ग्राम प्रधान कैसे बने। तो अगर आप फ्यूचर में ग्राम प्रधान बनने के लिए टारगेट कर रहे हैं तो आज के इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपको काफ़ी कुछ चीज़ें जानने को मिलेंगी। हे गाइस, आप देख रहे हैं Alak Classes एंड मैं हूं ashok singh. चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
हमेशा अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें और फिर बेल आइकॉन पर क्लिक करें।
तो सबसे पहले जानते हैं कि ग्राम प्रधान होता क्या है एंड इसके कार्य क्या होते हैं। ग्राम प्रधान बेसिकली ग्राम सभा का अध्यक्ष होता है एंड इसका काम होता है उस पूरे ग्राम की समस्याओं को सॉल्व करना, या फिर हम कह सकते हैं ग्राम का विकास करना, गांव का विकास करना। अब ये इस विकास के क्रम में इसका सहायक वीडीओ होता है, यानी कि विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर। ये सबसे लो लेवल का एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट है एंड इस पोस्ट यानी कि वीडीओ के साथ प्रधान मिलके गांव का विकास करता है। अगर हम ग्राम सभा की बात करें तो ग्राम सभा में कम से कम वो सदस्य आते हैं जिनका नाम मतदाता सूची में दर्ज हो, और ग्राम सभा का निर्माण जो है कम से कम एक हज़ार सदस्य उसमें होने चाहिए जिनका नाम मतदाता सूची में दर्ज हो। अगर एक पर्टिकुलर एक गांव से ये एक हज़ार की संख्या पूरी नहीं हो पा रही है तो किसी और गांव के कुछ सदस्यों को मिला के इस पूरे ग्राम सभा का निर्माण किया जाता है। ठीक है, तो अब आप समझ गए होंगे कि ग्राम प्रधान एक्चुअल में होता क्या है एंड इसका काम क्या होता है। अगले पॉइंट पे चलते हैं। अब हम बात करेंगे योग्यता की। तो अगर आप ग्राम प्रधान बनना चाहते हैं तो हर स्टेट की अलग-अलग योग्यताएं होती हैं, लेकिन मैक्सिमम स्टेट में आपको किसी प्रकार के एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की आवश्यकता नहीं पड़ती। बस केवल आपको ये होना चाहिए कि जो मतदाता सूची है उसमें आपका नाम दर्ज होना चाहिए और आप जिस गांव से लड़ना चाहते हैं आप उसी के मतदाता सूची में आपका नाम दर्ज हो, तो बेसिकली आप चुनाव लड़ सकते हैं। अब यहाँ पर योग्यता की बात तो हमने कर ली, अब बात कर लेते हैं चुनावी प्रक्रिया की। तो पूरे चुनावी प्रक्रिया में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा निभाई जाती है। राज्य निर्वाचन आयोग तिथि का निर्धारण करता है, जैसे कि कब आपको नामांकन करना है, कब आपकी नाम वापसी होगी, नाम वापसी के बाद कब चुनाव होगा एंड कब इसका रिजल्ट आएगा। ये सारी तिथियां राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा जारी की जाती हैं। और जब तिथि निर्धारण हो जाता है एंड यहाँ पर पर्चा दाखिला का प्रक्रम स्टार्ट होता है, उसके बाद से यहाँ पर आचार संहिता लागू हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर आचार संहिता का मतलब ये हो गया कि आप कोई ऐसा काम नहीं कर सकते जिससे इस चुनावी प्रक्रिया में बाधा उत्पन्न हो। ठीक, अब जब आप पर्चा दाखिला करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ जमानत राशि देनी पड़ेगी। अब जमानत राशि इसलिए दी जाती है कि अगर आप एक निश्चित परसेंट से कम वोट प्राप्त करते हैं तो जो आपकी जमानत राशि है वो जब्त हो जाती है। अगर आप उससे अधिक वोट प्राप्त करते हैं तो वो आपकी जमानत राशि फाइनली चुनावी प्रक्रिया के बाद आपको वापस मिल जाती है। तो जो कुछ जमानत राशि फिक्स होती है उसको आपको जमा करना पड़ता है। उसके बाद यहाँ पर आचार संहिता लागू हो जाती है। फिर इसके बाद आप एक दायरे में रह के प्रचार प्रसार करते हैं, लोगों से अपने खुद को वोट देने के लिए रिक्वेस्ट करते हैं और उन्हें बताते हैं कि आपका विज़न क्या है। इस प्रकार से आप प्रचार प्रसार करते हैं। उसके बाद फिर जिस दिन मतदान की डेट फिक्स होती है उस दिन लोग जाते हैं और मतदान करते हैं। अब मतदान करने के क्रम में वही लोग हैं जिनकी उम्र कम से कम 18 से अधिक हो एंड उनका नाम मतदाता सूची में दर्ज हो, तो वो लोग जाके मतदान करते हैं। तो मतदान समाप्त हो जाने के कुछ दिन बाद इन वोटों की काउंटिंग होती है और उसके बाद विजेता घोषित कर दिया जाता है, यानी कि रिजल्ट घोषित किया जाता है। अब विजेता कौन बनता है? विजेता बनने के लिए जो है आपको बहुमत में रहना चाहिए, यानी कि जितने भी कैंडिडेट्स हैं आप उसकी कोई लिमिट नहीं है, दो हो सकते हैं, तीन हो सकते हैं, चार हो सकते हैं, पाँच हो सकते हैं। तो जितने कैंडिडेट हैं उनमें जो सबसे ज़्यादा वोट पाएगा वो फाइनली इसमें विजेता हो जाता है। अब बात आती है वेतन और भत्ते की। तो वेतन और भत्ते के रूप में हर स्टेट में अलग-अलग क्राइटेरिया हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पर यूपी की बात करें तो यहाँ लगभग पैंतीस सौ रुपये प्रति माह के हिसाब से आपको वेतन के रूप में दिया जाता है। इसके अलावा यात्रा भत्ता और अन्य खर्च मिला के पंद्रह हज़ार रुपये आपको एक्स्ट्रा भी मिलते हैं। तो इस प्रकार से देखेंगे तो ये आपके वेतन और भत्ते हो गए। तो गाइस ये पूरा का पूरा प्रोसेस है ग्राम प्रधान बनने के लिए। तो आप बताइए आपको वीडियो कैसी लगी, कितनी हेल्पफुल लगी, कमेंट में लिखकर। एंड अगर आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक और एक शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर आप चाहते हैं इस प्रकार के महत्वपूर्ण वीडियोस तो हमें सब्सक्राइब करके घंटी पर प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नए सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।